Hey everyone, welcome back to my channel. अगर आप फर्स्ट टाइम आए हो मेरे चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे दबा देना ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मिंत्रा से ये मैंने ऑर्डर किया था। सबसे पहले मैं यहाँ पे सैनिटाइज कर रही हूँ। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है गाइस, जब भी आपका कोई भी कुरियर आए तो सैनिटाइज ज़रूर से कर लीजिए। हाथों में भी मैं थोड़ा सा अप्लाई कर रही हूँ और इसके बाद मैं इसको अनबॉक्स करूँगी, क्योंकि कुरियर बदलते रहते हैं, जगह जगह से आते हैं तो थोड़ा सा रिस्क हो जाता है, तो ज़रूर से सैनिटाइज कर लीजिए। और इस तरह से एक बिल आता है इसके अंदर। और ये देखिए पैकेजिंग काफ़ी अच्छी तरह से दिया है मिंत्रा वालों ने। चलिए इसे मैं ओपन करके दिखाती हूँ। और इससे पहले मैं आ, किसी भी concealer का यूज़ नहीं कर रही थी, जस्ट मैं सीसी क्रीम या बीबी क्रीम में ही एज ए concealer में यूज़ कर रही थी। ये देखिए कितने अच्छे से पैक होके आया है, बिल्कुल डैमेज नहीं होता है इस तरह से अगर पैकेजिंग आती है तो। ये देखिए कितना सेफ़ है सामान। और इसको भी मैं थोड़ा सा सैनिटाइज कर लूँगी। ये देखिए, तो चलिए इसे मैं लेबल खोल देती हूँ उसका। तो ये देखिए ये स्टिकर से लगा हुआ है इस पर, इसको मैंने हटा दिया है। और इसका टेक्सचर और कलर मैं दिखाऊंगी। और ये शेड है मीडियम बेज। आ, मैंने ऑनलाइन ही देख के बताया है, मतलब मंगवाया है, मुझे खुद का शेड नहीं पता, बट ये देखिए कितना परफेक्ट शेड आया है। इसको मैं थोड़ा सा आपको ब्लेंड करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल मेरे स्किन से मिलता जुलता है और बहुत अच्छे से ब्लेंड हो गया है। ये परफेक्ट शेड मैंने अप्लाई किया, मतलब ऑर्डर किया है ऑनलाइन से। और ये जो लेबल मैंने उतार दिया था स्टिकर, इसी में ही सारा मैन्युफैक्चर डेट और एक्सपायरी डेट लिखा हुआ है, तो इसको मैं वापस से लगा दूंगी इसकी बॉटल में। तो तीन साल तक ये सामान जो है ख़राब नहीं होगा, इसमें लिखा हुआ है। और बेज कलर कितना अच्छा है और सभी जो जिनका लाइट और फेयर स्किन है उन सब के लिए ये कलर आराम से जाएगा। इसके बॉटल में ज़्यादा डिटेल्स नहीं लिखे, जस्ट eight point five M L का प्रोडक्ट है, यही लिखा है। और यहाँ पे देखिए कोई भी डेट नहीं लिखा है, बट यहाँ पे एटीन मंथ्स, मतलब एटीन मंथ्स के बाद में जो ख़राब हो जाएगा वो निशान यहाँ पे बना हुआ है। तो इसको मैं अब नेक्स्ट मेरी जो भी मेकअप की वीडियो है उसमें मैं यूज़ करके आप सबको ज़रूर से दिखाऊंगी। और ये लेबल मैंने वापस से लगा लिया है ताकि मुझे ध्यान रखे कि कब मैंने परचेज़ किया है। I hope आप सभी को ये वीडियो पसंद आई।